यहाँ तक आई आई होप सबको समझ आ गया होगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगा किसी को। क्लियर है? अब आते हैं नेक्स्ट निगेटिव साइकिल में। जब आपका निगेटिव, पहले मैं अब इसका, ठीक है ध्यान से समझना, आ, रुक जाओ, पहले इसका अब इक्विवेलेंट सर्किट। अब ऑब्वियस सी बात है टी वन ऑन है, डी वन ऑन है, टी टू ऑफ है और डी टू ऑफ है। तो अगर आप इसका सर्किट बनाओगे तो देखो टी वन आपका ऑन है, ठीक है, ऑन कहने का मतलब ये शॉर्ट सर्किटेड है, ये टी वन आपका हो गया, ठीक है। अब इसके नीचे क्या है, ये आपका डी टू है, ठीक है, क्लियर है। अब देखो ध्यान से, ये ऑफ था तो इसलिए ओपन सर्किट हो गया। अब क्या टी टू ऑफ है, टी टू ऑन है, नहीं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ओपन सर्किट हो जाएगा। अब डी वन क्या है, ऑन है, ऑन होने का मतलब क्या है, ये आपका हो जाएगा आपका शॉर्ट सर्किट, ठीक है। तो आपका इतने से सेक्शन का जो इक्विवेलेंट सर्किट बनेगा ये बनेगा, ठीक है, क्लियर है। अब ध्यान से समझो, ठीक है। अब हमारा कंसर्न है क्या कि करंट का फ्लो कैसे होगा। ओ सॉरी, ये तो ऑन है ना, ये ऑन है तो ये कैसे हो जाएगा, डी वन, ठीक है। अब हमारा कंसर्न है कि करंट का फ्लो कैसे होगा। तो ऑब्वियस सी बात है करंट कैसे फ्लो होगा, देखो ध्यान से समझना, मैं कलर चेंज करता हूँ। तो ये देखो ये प्लस टर्मिनल है तो करंट, ठीक है, अभी ये भी बताता हूँ कैसे, ठीक है। तो देखो अब ये तो आप लोगों को पता ही है कि मतलब सोर्स के हमेशा पॉजिटिव टर्मिनल से करंट का आ, निकलता है, ठीक है। अब ऑब्वियस सी बात है, चलो देखो ये इस डायरेक्शन में गया, इस अब यहाँ पे जाने के बाद इसके पास दो पाथ है, एक पाथ ये है और एक पाथ ये है। अब ऑब्वियस सी बात है क्या इधर जाएगा करंट? ऑब्वियस सी बात नहीं जाएगा। क्यों नहीं जाएगा? क्योंकि यहाँ पे ओपन सर्किट है। ओपन सर्किट होने के कारण इधर तो करंट जाएगा नहीं, तो सारा का करंट किधर मूव कर जाएगा, इधर, ठीक है। अब फिर देखते हैं, अब फिर जब यहाँ पे आएगा करंट, ठीक है, तो यहाँ पे इसके पास कितने पाथ हैं, दो पाथ है, एक तो ये वाला पाथ और दूसरा कौन सा पाथ, ये पाथ। लेकिन इस पाथ में जाएगा नहीं क्योंकि आगे जाके ओपन सर्किट है। तो करंट जो आपका फाइनल का फ्लो होगा वो कैसे होगा, ये जो ग्रीन सिग्नल आपको दिख रहा है इसके डायरेक्शन में ये करंट का फ्लो होगा। होप सो आपको फर्स्ट हाफ साइकिल पूरे अच्छे से समझ आ गया होगा, ठीक है। अब डिस्कस करते हैं नेक्स्ट हाफ साइकिल जो कि आपका निगेटिव साइकिल है। पॉजिटिव साइकिल हमने देख लिया कि क्या है। अब आते हैं, आज इस पूरे वीडियो का बस ये मतलब है कि ये ब्रिज सर्किट वर्क कैसे करता है, ठीक है। होप सो मैंने अभी तक आप लोगों का डाउट पूरा क्लियर किया होगा और समझाने में सफल रहा होगा, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं, मतलब negative half cycle. Negative half cycle मतलब इस, इस सेक्शन का हमारा बात हो रहा है, ठीक है। तो अब ध्यान से देखो आप लोग, निगेटिव हाफ साइकिल में पॉजिटिव हाफ साइकिल कौन सा है, ब्लू कलर का है, ठीक है, ये याद रखना। और निगेटिव हाफ साइकिल मैं लिख ही देता हूँ बगल में ताकि जब बाद में वीडियो आप देख लो। पॉजिटिव, पॉजिटिव जो है, ठीक है, वो ब्लू कलर का है, ठीक है, ब्लू है ये, ठीक है? और निगेटिव जो है आप लोगों का, निगेटिव आपका रेड है, ठीक है? रेड कलर जो है आपका निगेटिव है, क्लियर है? ये याद रखना, ठीक है? चलो अब देखते हैं निगेटिव हाफ़ साइकिल में आपका क्या होगा। अब जैसे ही निगेटिव हाफ़ साइकिल आएगा, ठीक है, तो ये टर्मिनल क्या हो जाएगा? माइनस, और ये टर्मिनल क्या हो जाएगा? प्लस, ठीक है। तो अब फिर से ऑब्जर्व करो, हमारा वही ऑब्जर्वेशन रहेगा, एक बार इस सेक्शन को देखेंगे और एक बार इस सेक्शन को। तो जब इस सेक्शन को देखोगे तो ये टर्मिनल किससे कनेक्टेड है? निगेटिव से। तो अब अब आप लोग खुद अपने मन से मतलब अपने आप से पूछो, क्या टी वन ऑन होगा? नहीं होगा। क्यों? क्योंकि ये जो निगेटिव टर्मिनल है इसके पी टर्मिनल से कनेक्टेड है, और आपने एससीआर के ऑपरेशन में पढ़ा होगा कि ये कब ऑन होता है और कब ऑफ होता है। तो जैसे ये निगेटिव टर्मिनल से कनेक्टेड है तो ये तो ऑफ हो जाएगा, टी वन तो आपका क्या हो जाएगा? ऑफ हो जाएगा, ठीक है। लेकिन <clears throat> क्या डी टू ऑफ होगा? नहीं, डी टू ऑफ रहेगा? नहीं रहेगा। क्यों? क्योंकि इसका एक सेकेंड, हाँ हाँ डी टू क्या ऑफ रहेगा आपका? नहीं रहेगा। क्यों? क्योंकि देखो ये माइनस वाला टर्मिनल, ध्यान से देखना, ये माइनस टर्मिनल, ठीक है, इससे कनेक्टेड है, ध्यान से देखो ये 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 सेक्शन, ठीक है, इसको कंसिडर मत कर लेना कि ये कनेक्शन है, ये बस ये बता रहा है कि इस लाइन और इस लाइन में कोई कनेक्शन नहीं है। तो ये निगेटिव टर्मिनल इस पर चला गया, यानी कि ये डायोड ऑन हो जाएगा, ठीक है। निगेटिव हाफ़ साइकिल के लिए आपका डी टू क्या हो जाएगा? ऑन हो जाएगा, ठीक है। अब देखो दूसरे, और अब आते हैं इस सेक्शन में, तो इस सेक्शन में हमारा कौन सा ऑन है? टी वन ऑफ है और डी टू ऑन है, ठीक है। अब इस सेक्शन में आप आओगे तो ये किससे कनेक्टेड है? पॉजिटिव टर्मिनल से। तो जैसे ही ये पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्टेड है तो ये क्या हो जाएगा? प्लस, ठीक है। अब प्लस जो है, प्लस जो है, तो अब देखो क्या टी टू ऑन होगा? ऑब्वियसली बात है ऑन होगा, क्योंकि यहाँ पे P है और P इसको ऑन होने के लिए यहाँ पे हाई हाई पोटेंशियल होना चाहिए और यहाँ पे लो पोटेंशियल होना चाहिए। तो T2 क्या हो जाएगा आपका? ऑन हो जाएगा, लेकिन D1 क्या होगा? ऑफ होगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपका किससे कनेक्टेड है? ये पॉजिटिव से कनेक्टेड है, <clears throat> ठीक है, तो ये ऑफ हो जाएगा। क्लियर है? तो अब देखते हैं, देखो ध्यान से, तो आपका निगेटिव हाफ साइकिल में जो आपका, एक सेकेंड, ठीक है, मैं यहाँ पे लिख ही देता हूँ, निगेटिव हाफ साइकिल में आपका कौन, निगेटिव साइकिल कह लो या फिर सेकंड साइकिल कह लो, सेकंड साइकिल में ऑन कौन है और ऑफ कौन है, ठीक है। तो अब देखो हमारा कौन कौन सा ऑन था, तो ऑन क्या था? डी टू था हमारा, और ऑफ़ क्या था आपका? T1 था इस वाले सेक्शन में, ठीक है। अब इस सेक्शन में देखोगे तो ऑन क्या है, तो इस सेक्शन में आपका T2 on है और डी डी वन आपका ऑफ़ है, ठीक है। अगर समझ नहीं आया है तो एक बार पीछे वीडियो फिर से देख कर लेना, आप लोगों को अच्छे से समझ आ जाएगा, क्लियर हो जाएगा कि कैसे ये हुआ, ठीक है। अब आते हैं इसका इक्विवेलेंट सर्किट, ठीक, देखते हैं, ठीक है। तो अब देखो निगेटिव हाफ़ साइकिल में आपका कौन कौन सा ऑन है, एक तो ये ऑन है, ठीक है। तो देखो टी टू टी वन तो आपका देखो निगेटिव हाफ़ साइकिल में क्या ऑन है, डी टू ऑन है, ठीक है, और टी वन ऑफ़ है। तो टी वन तो आपका यही था ना, तो ये टी वन को हमने ऑफ़ दिखाया, ठीक है। उसके बाद क्या है, डी टू ऑन है, ऑन होने का मतलब क्या है, ये शॉर्ट सर्किट, ठीक। अब फिर से देखो टी टू आपका क्या है, ऑन है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, शॉर्ट सर्किट, और ये क्या हो जाएगा आपका ऑफ, यानी कि ओपन सर्किट, ठीक है। अब ये किससे कनेक्टेड है, आर से कनेक्टेड है, क्लियर है, ठीक है। अब आते हैं यहाँ पे आपका D2 है, यहाँ पे आपका D1 है। अब आते हैं कि करंट का डायरेक्शन कैसे होगा। तो अब देखो ये कैसा है, ये वाला टर्मिनल तो प्लस है, ये माइनस है निगेटिव हाफ़ साइकिल के लिए। अब करंट देखो कैसे फ्लो होगा, तो ये टर्मिनल प्लस है तो ऑब्वियस बात है करंट ऐसे, फिर अब यहाँ पे जाने के बाद करंट के पास दो पाथ है, एक तो ये पाथ है और एक ये पाथ है। इस पाथ में नहीं जाएगा फॉर द ऑब्वियस रीजन कि यहाँ पे ओपन सर्किट है, और ये किधर चला जाएगा, इधर चला जाएगा, ठीक है। फिर यहाँ पे जाने के बाद करंट के पास कितने पाथ्स हैं, दो पाथ है, एक ये और एक ये। फिर सेम रीजन के कारण इधर नहीं जाएगा क्योंकि यहाँ पे ओपन सर्किट है, तो करंट कैसे फ्लो हो जाएगा, ऐसे, ठीक है, क्लियर है। होप सो सबको समझ आया होगा। ये तो हुआ एक बात। अब देखो मैंने सर्किट आई थिंक समझा दिया अच्छे तरीके से, ठीक है। अब एक चीज आप देखोगे, लोड को कंसिडर करो, ठीक है। लोड में देखो इस केस में किधर जा रहा है करंट का डायरेक्शन, डाउनवर्ड्स है, ठीक है। अब इस केस में भी देखो करंट का डायरेक्शन किधर है, डाउनवर्ड्स है, ठीक है। तो इससे हम लोग ये कंक्लूड कर सकते हैं कि no matter what is the supply polarity, आपका जो लोड पोलैरिटी है वो हमेशा कैसा रहेगा, ये टर्मिनल आपका प्लस रहेगा और ये टर्मिनल क्या रहेगा, माइनस रहेगा, ठीक है। लोड पोलैरिटी हमेशा से यही रहेगा, ठीक है। अब देखो ये तो हुआ एक कॉन्सेप्ट, एक लास्ट कॉन्सेप्ट है, मतलब सर्किट पूरे अच्छे तरीके से समझ आ गया होगा आई थिंक सभी को, ठीक है। अब एक लास्ट कॉन्सेप्ट है इसमें क्या, इस सर्किट को हमने सिमेट्रिकल क्यों बोला, ठीक है। तो देखो सिमेट्रिकल बोलने का इसका एक रीजन ये है, देखो <clears throat> आप यहाँ से देखो, ठीक है, इस लाइन के थ्रू देखोगे तो एक बार के लिए लोड हटा दो, जस्ट लोड को हाइड कर लो खुद से। अब बताओ, क्या ये सेक्शन और ये सेक्शन एक दूसरे का मिरर इमेज नहीं है? देखो, यहाँ भी थायरिस्टर है, यहाँ भी थायरिस्टर है, यहाँ पे डायोड है, यहाँ पे भी डायोड है, ठीक है। तो इसीलिए ये जो सर्किट बोलते हैं इसको सिमेट्रिकल बोलते हैं, ठीक है। अब दूसरा एक सर्किट मैं बताऊँगा आप लोगों को, एसिमेट्रिकल। एसिमेट्रिकल में होगा क्या कि ये T1 जैसे थायरिस्टर जो है दोनों एक ही सेक्शन में रहेगा और डायोड दोनों एक ही सेक्शन में रहेगा। क्लियर है? बस यही डिफरेंस है सिमेट्रिकल और एसिमेट्रिकल में। और एप्लीकेशन एक डिफरेंस आता है, वो मैं लाइव क्लास में तुम लोगों को कभी बता दूँगा, ठीक है। अभी इस क्लास का मेन मुद्दा था पूरे इस सर्किट को अच्छे से समझाना। आई थिंक मैंने अच्छे तरीके से समझा दिया, जिसको एक बार में ना समझ आए दोबारा देखना समझ जरूर आएगा, ठीक है। चलो थैंक यू, आज के लिए इतना ही।